हेलो एंड welcome. आज हम नया टॉपिक स्टार्ट करेंगे जिसका नाम है 73rd Amendment Act of 1992। इस अमेंडमेंट एक्ट ऑफ 1992 से क्या हुआ, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में क्या अमेंडमेंट हुई? अमेंडमेंट हुई पंचायती राज सिस्टम इंट्रोड्यूस हुआ। अब किस आर्टिकल में अमेंडमेंट हुई, किस पार्ट में अमेंडमेंट हुई, किस शेड्यूल में अमेंडमेंट हुई और पंचायती राज सिस्टम आया, वो मैं बाद में बताऊंगा। लेकिन याद रखना 73rd Amendment Act of 1992 topic का मतलब है पंचायती राज के बारे में आपको जानना है। अब सबसे पहले मैं ये टॉपिक को स्टार्ट करूंगा इस बात से। आपको पता है कि जब इंडिया बना और इंडिया में सेंट्रल गवर्नमेंट था, स्टेट गवर्नमेंट था, मतलब दो गवर्नमेंट्स थे, टू जी था, टू जी मतलब सेंट्रल गवर्नमेंट, स्टेट गवर्नमेंट, ठीक है। अब इस डेट पे जब अमेंडमेंट हुई तो पंचायती राज सिस्टम आया और इसी डेट पे म्युनिसिपलिटीज भी आया। 73rd Amendment से पंचायती राज आया, इसी डेट पे सेवेंटी फोर्थ अमेंडमेंट से म्युनिसिपलिटी आया। ये हम आगे भी देखेंगे, लेकिन बात को दिमाग में भरो कि इंडिया में पहले सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट टू जी होता था। 1992 में इस अमेंडमेंट से पंचायती राज आया, इस अमेंडमेंट से म्युनिसिपलिटी आया, मगर 1992 में ही दोनों के दोनों आए। तो 1992 के बाद पंचायत म्युनिसिपलिटी आने से बोलते हैं हम कि लोकल सेल्फ गवर्नमेंट आया। क्यों? क्योंकि पंचायती राज और म्युनिसिपलिटीज दोनों को मिला के बोला जाता है कि ये दोनों आते हैं लोकल गवर्नमेंट में या लोकल सेल्फ गवर्नमेंट में। मतलब कि तीन टायर वाला गवर्नमेंट आया, मतलब कि थर्ड स्टेज वाला गवर्नमेंट आया, मतलब कि थ्री जी आया। पहले टू जी होता था, सेंट्रल गवर्नमेंट स्टेट गवर्नमेंट। अब, अब नहीं, अब नहीं, अब नहीं, 1992 के बाद थ्री जी आया, मतलब सेंट्रल गवर्नमेंट स्टेट गवर्नमेंट और local government, three tier government है। मैं थ्री टायर पंचायती राज की बात नहीं कर रहा हूं, मैं बोल रहा हूं three tier government, three government, three G government, central government, state government और local government. Local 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 government किस डेट पे आया? एक अमेंडमेंट से ये आया, दूसरे अमेंडमेंट से दूसरा आया। लोकल गवर्नमेंट में पंचायती राज और म्युनिसिपलिटीज होते हैं। चलिए आगे चलते हैं।
सर ठीक है, आ, ठीक है, ठीक है, 1992 के डेट पे 73rd Amendment Act हुआ और पंचायती राज सिस्टम इंट्रोड्यूस हुआ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में। अब पंचायती राज इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में आया इस अमेंडमेंट से, और सर आपने ये भी बोला कि seventy fourth constitutional amendment act 1992 से म्युनिसिपैलिटीज आया, और अभी अभी आपने ये भी बोला कि पंचायती राज जो कि सेवेंटी थर्ड अमेंडमेंट से आया, म्युनिसिपैलिटी जो कि सेवेंटी फोर्थ अमेंडमेंट से आया, उन दोनों को बोलते हैं लोकल सेल्फ गवर्नमेंट। पंचायती और म्युनिसिपैलिटी को बोलते हैं लोकल सेल्फ गवर्नमेंट। सर यहां तक तो ठीक है। एक बात को जानो आप दिमाग में इस बात को भरो हमेशा के लिए, पंचायती राज जब आया सेवेंटी थर्ड Amendment Act से तो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में कहां कहां अमेंडमेंट हुई याद रखना, पार्ट में भी चेंज आया अमेंडमेंट, आर्टिकल में भी चेंज आया अमेंडमेंट, शेड्यूल में भी चेंज आया अमेंडमेंट, और म्युनिसिपैलिटी की वजह से भी क्या अमेंडमेंट पार्ट और आर्टिकल और शेड्यूल में आया? हाँ हाँ हाँ, म्युनिसिपैलिटी जब आया किस अमेंडमेंट से? सेवेंटी फोर्थ अमेंडमेंट से। तो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में कहां कहां चेंज आई? पार्ट में भी चेंज आई, आर्टिकल्स में भी चेंज आई और शेड्यूल में भी अमेंडमेंट हुई, चेंज आई। अब एक सवाल मैं आप सबको बताना चाहता हूं, जो भी ये वीडियो देख रहे हैं आप सबके सामने एक सवाल आता है। आप मुझे बताओ, जब इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन बना तो आप मुझे बताओ पहले ओरिजिनली 1950 में जब कॉन्स्टिट्यूशन बना तो कितने आर्टिकल्स, चलो आर्टिकल्स को छोड़ो, कितने पार्ट्स थे? सर पहले तो थे 22 पार्ट्स, ठीक है ना, आज तो है 25 पार्ट्स। ये आपका सवाल अक्सर होगा, अब आप जवाब यही होगा, लेकिन आप मुझे ये बताओ कि 22 पार्ट्स ठीक है, मान लिया 22 पार्ट्स थे, तो पंचायती राज को कब बनाया गया? 1992 में। म्युनिसिपैलिटी को कब बनाया गया? 1992 में, सेवेंटी थर्ड और सेवेंटी फोर्थ अमेंडमेंट से। 1992 में अगर पंचायती राज आया तो किस पार्ट में किया गया इसको इंट्रोड्यूस? सर 22 पार्ट के बाद ही पार्ट होना चाहिए, लेकिन यहां पे देखिए कौन सा पार्ट है, पार्ट 9। ये कैसे हो सकता है? ये कैसे हो सकता है? ये कैसे हो सकता है? अगर इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन 1950 में बना और सबसे पहले हम पढ़ते हैं ओरिजिनली 395 आर्टिकल्स थे, 8 शेड्यूल्स थे, 22 पार्ट्स थे, यही तो पढ़ते हैं ना, शायद 22 ही पार्ट्स है ना। हाँ, तो आप मुझे बताइए अगर 22 पार्ट्स थे, पार्ट 1, पार्ट 2, पार्ट 3, पार्ट 4, 9 भी तो पार्ट होगा, तो ये 22 के बाद आना चाहिए, ये नाइन्थ पार्ट में कैसे आता है? ये पार्ट नाइन, नाइन ए में कैसे आता? ठीक है ना। अब 395 आर्टिकल से ये 243 आर्टिकल में कैसे आता? ये भी 243 आर्टिकल में कैसे आता? देखो भाई, ये एक ही आर्टिकल है 243 ही, दोनों में एक ही आर्टिकल है 243, मगर इसमें आर्टिकल 243 से लेके आर्टिकल 243 ओ तक है।
इसमें आर्ट ओ के बाद क्या आता है? L M N O P, P आता है ना। इसमें आर्टिकल 243 पी से लेके 243 जेड जी। सर ये जेड जी क्या है? देखो जेड जी क्या है, पी। अच्छा पहले ये बताऊं ना सर, ये बताओ ना पहले सर ये क्या है। पंचायती राज पार्ट 9 में और म्युनिसिपलिटीज पार्ट 9 ए में इंट्रोड्यूस हुआ, ऐड हुआ अमेंडमेंट से। किस अमेंडमेंट से? 73rd से और 74th से रेस्पेक्टिवली। 73rd ये वाला, 74th ये वाला, ठीक है। अब आप मुझे बताइए आर्टिकल सर इतने हैं, ये तो समझ में नहीं आता। ऊपर से आपने बोला पार्ट को बीच में कैसे डाला, उसका भी जवाब मैं दे दूंगा। सबसे पहले आप इसको जानो, ये आर्टिकल 243 है। पंचायती राज में आर्टिकल 243 से लेके 243 ओ तक है, मतलब 243, फिर 243 ए, फिर 243 बी, फिर 243 सी, इसी तरह D F G H I J K L M N O O तक। 243 डेफिनेशंस बताता है, 243 ए ग्राम सभा के बारे में बात करता है, 243 article 243 B constitution of parliament के बारे में बात करता है, 243 सी कंपोजिशन के बारे में बात करता है, 243 डी रिजर्वेशन के बारे में बात करता है, ई कितना ड्यूरेशन होगा, कितना टाइम होगा पंचायत का बात करता है, एफ डिस्क्वालिफिकेशन कैसे होगा मेंबर्स का, जी पावर कौन से होंगे, एच टैक्स कैसे लेंगे, मतलब कि बहुत सारी चीजें हैं आती हैं इनके अंदर। इसी तरह, इसी तरह, इसी तरह म्युनिसिपलिटीज में भी, म्युनिसिपलिटीज में भी पी है, फिर P Q R S T U V W X Y Z, फिर जब जेड आया फिर Z A, sir Z B, Z C, Z D, Z E, Z F G आ गया। तो इतने आते हैं म्युनिसिपलिटीज के अंदर, ठीक है ना। जेड के बाद Z A, Z B, Z C, Z D, Z E, Z F, Z G. Okay sir, ये आता है म्युनिसिपलिटीज में। हाँ हाँ, पंचायत से आर्टिकल सॉरी अलेवेंथ शेड्यूल में, अलेवेंथ शेड्यूल में पंचायत आया और ट्वेल्थ शेड्यूल में म्युनिसिपलिटीज आया। अलेवेंथ और ट्वेल्थ शेड्यूल बाद में ही आए, पहले तो कॉन्स्टिट्यूशन में नहीं थे, पहले तो 8 ही शेड्यूल थे, शेड्यूल का कोई पंगा नहीं है। लेकिन पहले सर 22 पार्ट्स थे, ये बीच में नाइन्थ पार्ट कैसे आया? याद रखना, इस पार्ट ने वैक्यूम क्रिएट किया था, इस पार्ट में कुछ और था, नाइन पार्ट में कुछ और था, उसको डिलीट किया गया था। यहां पे खाली जगह थी, खाली जगह में भर, खाली जगह भरने के लिए पंचायत और म्युनिसिपलिटी आया। समझ आया? समझ आया? नहीं आया ना, आगे समझ आएगा, लास्ट पे समझ आएगा जब हम ये पार्ट का रिप्लेसमेंट देखेंगे। सर ठीक है, ठीक है, ठीक है, इतना हमको समझ में आ गया। 73rd से पंचायती आ गया, 74th से म्युनिसिपलिटी आ गया, दोनों को बोलते हैं लोकल सेल्फ गवर्नमेंट, पंचायत और म्युनिसिपलिटी को। अब, अब, अब ये लोकल गवर्नमेंट आया 1992 में। इससे पहले इंडिया होता था टू जी, टू जी का मतलब federal government, central government, state government, federal in, federal in practice मैं बोलूंगा, क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशन में एक जगह यूनिटरी लिखा है, फेडरल इन प्रैक्टिस में बोलूँगा, ठीक है ना, क्वासी फेडरल बोलो या कुछ भी बोलो कोई बात नहीं। हाँ हाँ, टू जी, टू जी था, टू जी का मतलब स्टेट और सेंट्रल गवर्नमेंट, फेडरल। उसके बाद आया और ज्यादा फेडरल हो गया, थ्री जी आ गया, लोकल गवर्नमेंट आ गया सर, ठीक है। ये लोकल सेल्फ गवर्नमेंट का फादर पता है कौन है? लॉर्ड रिपन, क्योंकि लॉर्ड रिपन ने इससे पहले ही इंट्रोड्यूस किया था लोकल सेल्फ गवर्नमेंट को। लॉर्ड रिपन ने पहले ही बात की थी पंचायत म्युनिसिपैलिटी की, लॉर्ड रिपन ने पहले ही स्टेप्स उठाए थे इंडिया में कि लोकल सेल्फ गवर्नमेंट का इजाफा हो जाए, काम हो जाए। अब इसीलिए लोकल सेल्फ गवर्नमेंट का फादर कौन? लॉर्ड रिपन। याद रखना, पंचायत का फादर मैंने नहीं बोला, मैंने बोला लोकल सेल्फ गवर्नमेंट का फादर लॉर्ड रिपन। पंचायत का फादर कौन है यहां पे नीचे पता चलेगा आपको कौन है, ठीक है। हम्म हम्म समझेंगे, रुको, यहां तक तो ठीक है। अब सर हमारा टॉपिक क्या है? हमारा टॉपिक है पंचायती राज। हमको तो म्युनिसिपैलिटी सिलेबस में ही नहीं है, छोड़ो इन बातों को। हमारा टॉपिक है पंचायती राज, ठीक है सर। पंचायती राज इस अमेंडमेंट से आया, ये हमको पढ़ना है। पंचायती राज का मतलब क्या है, इस वर्ड का मतलब क्या है? पांच का मतलब होता है पांच, आयत का मतलब होता है असेंबली, राज का मतलब होता है रूल। पांच आदमियों की असेंबली होती थी जो कि गांवों को रूल करते थे। ये कब होता था? बहुत पहले, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन की बात नहीं है, वेदास पता है ना, वैदिक पीरियड, तब से चला आ रहा है पंचायती राज कि विलेज को चलाने के लिए पांच आदमियों की असेंबली बनाओ, वही रूल करेंगे। फाइव असेंबली रूल करेंगे विलेज में। और इन पांच में भी एक था हेड जिसका नाम था सरपंच, मुखिया, प्रधान। समझ आ रहा है? सरपंच मुखिया मतलब कि पंचायती राज का हेड, पांच आदमियों का हेड, गांव का हेड। अब ये तो पहले जमाने से होता था, ओल्ड सोसाइटीज में होता था। अब जब इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन बना तो ये उन्होंने इंट्रोड्यूस नहीं किया। सर किया क्या किया क्या आर्टिकल 40 में किया, लेकिन मेरा जवाब सुनो, डीपीएसपी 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 में किया भाई। डीपीएसपी में उतनी इंपॉर्टेंस है ही नहीं। ये क्या बोल रहे हो सर आप, समझाएंगे हम आपको। देखो तो पंचायती राज जो है पांच आदमियों की असेंबली जो कि रूल करते थे, और पांच का मतलब है पंच, ओके, इसी और उनका हेड था सरपंच। अब यह भी याद रखो, म्युनिसिपैलिटी का और एक नाम है urban urban local self government, और पंचायत का और एक नाम है रूरल लोकल सेल्फ गवर्नमेंट। ठीक है सर, ये तो हमको पता ही था। हाँ भाई ठीक है, आगे चलते हैं। देखो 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 पंचायती राज से क्या हुआ, कुछ बातें हैं, फिर हम पढ़ेंगे एवोल्यूशन। समझो इस बात को।
पंचायती राज आने से क्या फायदा है? ग्रास रूट लेवल की डेमोक्रेसी मिल जाएगी, लोग खुद से रूल करेंगे, अपने गांव को चलाएंगे, ग्रास रूट पे पावर आ जाएगा, रूट्स पे पावर आ जाएगा, विलेजेस स्ट्रांग हो जाएंगे। विलेजेस स्ट्रांग होने से सिटी स्ट्रांग और फिर स्टेट स्ट्रांग और फिर कंट्री ही स्ट्रांग हो जाएगी। ये आइडियोलॉजी गांधी की, गांधी जी की थी। तो ग्रास रूट लेवल की डेमोक्रेसी मिलेगी पंचायत राज सिस्टम से। पंचायत राज इंट्रोड्यूस करने का मतलब ही है कि डेमोक्रेसी लाओ भाई, छोटे लेवल पे, गांव लेवल पे उनको डेमोक्रेसी दे दो, वो खुद से सेल्फ रूल करे, सेल्फ रूल करे। डेमोक्रेसी मतलब रूल करे ना खुद से। ओके, पीपल्स को पावर मिले विलेजेस पे, ग्रास रूट लेवल की डेमोक्रेसी। हाँ, समझो इस बात को, पंचायती राज डे 24 अप्रैल को मनाया जाता है। पंचायती राज डे, कुछ चीज़ें मैंने यहाँ पे दो तीन चीज़ें रखी हैं क्योंकि फैक्चुअल चीज़ें हैं। और इस पंचायती राज को इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में इंट्रोड्यूस किया गया था पहले, जब इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन बना 1950 में, जब एनफोर्स हुआ तो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में पंचायती राज पहले से था। और वो कहाँ पे था? आर्टिकल 40 में। आर्टिकल 40 में क्या था वो? Directive principles of state policy. वो आर्टिकल 40 क्या बोलता था? Organise village panchayat. देखो, ऑर्गेनाइज, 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 ऑर्गेनाइज का मतलब ये नहीं कि नया विलेज पंचायत बनाओ, ना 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 ना, उसको स्टेबल करो, उसको ऑर्गन अच्छी तरह से चलाइए, बस ये मकसद है। मकसद की बात यह है कि विलेज पंचायत तो पहले से थे, फिर क्या बोलना कॉन्स्टिट्यूशन में ऑर्गेनाइज। ऑर्गेनाइज का मतलब है पंचायत जो ऑलरेडी है उनको अच्छे से चलाइए, उनको ऑर्गेनाइज करिए। आर्टिकल 40 लेकिन directive principles of state policy है। पता है जब गांधी जी ने बोला ना इसको कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस अलग से दे दो, और फिर क्या हुआ, यहां पे मैं कहानी बोलूंगा आपको। गांधी जी ने बोला था कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस पंचायती राज को अलग से दे दो। नेहरू ने ये चीजें बोल के बोला नहीं भाई डीपीएसपी करेंगे हम, हम अलग से स्टेटस फिलहाल नहीं देंगे। अच्छा अच्छा अच्छा, समझेंगे इस बात को, रुको। तो आर्टिकल 40 में ये सिर्फ और डीपीएसपी है, ऊपर से ये भी बोला गया था उस, उस वक्त, हाँ हाँ आगे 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 देखेंगे बनाएंगे कि नहीं, जब लगेगा स्टेट को कि ये बनाना चाहिए तो वो फॉलो करेगा, क्योंकि डीपीएसपी क्या है, स्टेट पॉलिसी बनाते समय कुछ डायरेक्टिव्स को दिमाग में रखना है। ये हमने कल ही पढ़ा, इससे पहले ही पढ़ा। Directive principles of state policy का मतलब होता है स्टेट जब पॉलिसी बनाएगा तो डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स दिमाग में रखेगा, इंस्ट्रक्शंस दिमाग में रखेंगे, वो इंस्ट्रक्शंस डीपीएसपीज में हैं, और डीपीएसपीज में एक इंस्ट्रक्शन आर्टिकल 40 है, वो क्या है, ऑर्गेनाइजेशन ऑफ विलेज पंचायत। लेकिन ये जस्टिसेबल नहीं है। अगर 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 गवर्नमेंट ऑर्गेनाइज ना करे विलेज पंचायत को तो कोई कुछ नहीं कर सकता। क्रिटिसाइज कर सकते हो लेकिन कोर्ट में केस को नहीं ले सकते आप। क्यों?
क्योंकि डीपीएसपी जो है वो है नॉन जस्टिसेबल। तो गांधी जी ने बोला था भाई अलग दे दो, किसी आर्टिकल में किसी, किसी पार्ट में इंट्रोड्यूस करके मत रखो, अलग से कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस दे दो। हाँ हाँ, उसकी बात को क्यों नहीं माना गया यह भी बता दूंगा। देखो अब याद रखना, अगर अब 73rd Amendment से पंचायती राज आता है, 74th से म्युनिसिपैलिटी आता है, 1992 में अमेंडमेंट होती है पार्ट्स आर्टिकल शेड्यूल्स में और आते हैं कॉन्स्टिट्यूशन में, पार्ट्स में, आर्टिकल्स में, शेड्यूल्स में पंचायती राज और म्युनिसिपैलिटीज। मतलब सर कि कॉन्स्टिट्यूशन में लोकल सेल्फ गवर्नमेंट आ गया। अब मेरा आपसे सवाल है, याद रखना, याद रखना, याद रखना, याद रखना, भूलना नहीं। याद रखना ये सेंटर है, ये स्टेट है, सेंटर और स्टेट है, सेंटर गवर्नमेंट स्टेट गवर्नमेंट, ये अलग अलग स्टेट है, ठीक है, मान लिया state government state government state government, ठीक है। ये मान लो इसके सब के ऊपर है सेंटर गवर्नमेंट। सेंटर गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट में पावर अगर डिवाइड हो उसको बोलते हैं डिसेंट्रलाइजेशन। अगर इनके पास पावर ना हो, सिर्फ सेंटर ही चलाए, उसको बोलते हैं सेंट्रलाइजेशन। मान लो भाई ये हर एक भाई स्टेट है, स्टेट है, स्टेट है, स्टेट है, अगर सारे स्टेट्स का पावर ले लिया जाए और सिर्फ सेंटर को दिया जाए, सेंटर की कोई एक्चुअली जगह नहीं होती, इसलिए मैं लोकेशन नहीं लिखता हूं, कभी मैंने ऊपर लिखा नीचे लिखा। भाई सेंटर की सीट दिल्ली है मगर सेंटर की जगह कुछ नहीं है। सेंटर पता है क्या है? पूरा इंडिया सेंटर है। आप बोलोगे ना सेंटर दिल्ली है, सेंटर कौन सा स्टेट है, अरे सेंटर की कोई लोकेशन नहीं है, सेंटर सो सारा इंडिया है। सेंटर की सीट दिल्ली में होती है, ठीक है, पार्लियामेंट और बाकी सुप्रीम कोर्ट। समझो इस बात को, सेंटर मान लो दिल्ली सेंटर है, ओके, समझो इस बात को कि स्टेट्स और सेंटर में जब पावर डिवाइड होता है उसको बोलते हैं डिसेंट्रलाइजेशन। अगर सेंटर को पावर दिया जाए उसको बोलते हैं सेंट्रलाइजेशन। समझे इस बात को, सेंटर के पास ताकत सेंट्रलाइजेशन, स्टेट्स में डिवाइड करना और सेंटर में डिवाइड करना पावर डिसेंट्रलाइजेशन। जहां पे डिसेंट्रलाइजेशन होती है उनको, उसको बोलते हैं फेडरल गवर्नमेंट भी, कि पावर डिवाइड हुआ बिटवीन सेंटर एंड स्टेट्स। जहां पे सेंट्रलाइजेशन होती है उसको बोलते हैं यूनिटरी गवर्नमेंट भी। यूनिटरी गवर्नमेंट मतलब कि सिर्फ यूनियन चलाता है, सिर्फ सेंट्रल चलाता है, सिर्फ ताकत सेंटर के पास है, गवर्नमेंट यूनियन के पास है, यूनिटरी गवर्नमेंट। सेंट्रलाइजेशन मतलब सेंटर काफी, स्टेट्स के पास कुछ पावर नहीं, उसको बोलते हैं यूनिटरी गवर्नमेंट। डिसेंट्रलाइजेशन मतलब सेंटर से पावर थोड़ा सा स्टेट्स को दिया गया और उसको बोलते हैं फेडरल गवर्नमेंट भी। अब आप मुझे बताइए 1992 के अमेंडमेंट से पंचायती राज और म्युनिसिपैलिटी आने से, लोकल सेल्फ गवर्नमेंट आने से डिसेंट्रलाइजेशन हुई कि सेंट्रलाइजेशन? सर डिसेंट्रलाइजेशन हुई, क्योंकि स्टेट्स का भी पावर अब डिस्ट्रीब्यूट हो गया पंचायत में, पंचायत में, पंचायत में, स्टेट्स का भी पावर अब पंचायत में डिस्ट्रीब्यूट हुआ सर, इसलिए डिसेंट्रलाइजेशन तो नहीं, ओवर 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 डिसेंट्रलाइजेशन हुई।
वही मैंने बोला, इस पंचायती राज आने से ज्यादा ही डिसेंट्रलाइजेशन हुई। पहले ही डिसेंट्रलाइजेशन थी, between centre and states power divide थे, अब पावर किन के पास चला गया? इनके पास भी। वो अलग बात है इनको अच्छी तरह काम नहीं करने दिया या वो गलती ये गलती वो हम पढ़ेंगे, लेकिन थोड़ा सा इनको भी ताकत दिया गया तो पावर तीन में अब डिवाइड हुआ, थ्री टायर गवर्नमेंट, डिसेंट्रलाइजेशन ज्यादा ही फेडरल हो गया, ज्यादा ही डिसेंट्रलाइजेशन हो गया। अब याद रखना इस पंचायती राज का मास्टरमाइंड पता है कौन था? बलवंत राय मेहता। इसीलिए पंचायती राज इन, पंचायती राज इंस्टीट्यूशंस इन इंडिया किसमें, किसने डाले, मतलब किसने, अम, किसने, कौन मास्टर माइंड है जिसने सबसे पहले ये चीजें स्ट्रक्चर दे दिया और बाकी चीजें? बलवंत राय मेहता। इसीलिए father of Indian Panchayati Raj system बोला जाता है बलवंत राय मेहता को। बता मुझे father of Indian Panchayati Raj system Balwant Rai Mehta. बता मुझे father of local self government in India Lord Ripon. Father of local self government in India Lord Ripon. Father of Panchayati Raj system in India Balwant Rai Mehta. Mastermind of Panchayati Raj system in India Balwant Rai Mehta. क्यों? क्योंकि ये पहली ऐसी कमेटी थी जिसने स्ट्रक्चर दे दिया कि कैसा स्ट्रक्चर होना चाहिए, क्या होना चाहिए, क्या नहीं होना चाहिए। इसने अपने रिकमेंडेशंस दे दिए थे, बहुत जबरदस्त रिकमेंडेशंस इसने दिए थे। अब हम आगे चलेंगे और पढ़ेंगे एवोल्यूशन ऑफ पंचायती राज, कैसे एवोल्यूशन हुआ पंचायती राज का। याद रखना, याद रखना बहुत आसान है। सबसे पहले याद रखना, जब कॉन्स्टिट्यूशन बन रहा था ना 1946 के बाद बाद, या आप बोल सकते हो आजादी के बाद, या खा अच्छी अच्छी तरह अगर बोले तो 1946 में ही, क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशन तभी से बन रहा था। ओके, जब बन रहा था कॉन्स्टिट्यूशन बन रहा था, गांधी जी भी था, नेहरू भी था, अंबेडकर भी था और बाकी वो लोग भी बहुत सारे थे। लेकिन गांधी जी कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली का मेंबर नहीं था। जिस तरह जिन्ना कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली का मेंबर नहीं बना, क्योंकि पहले इंडिया पाकिस्तान एक ही था ना जब कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली की बात हो रही थी 1946 में, तब जिन्ना भी नहीं रहा और गांधी जी भी नहीं रहा कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली का मेंबर। लेकिन डिबेट्स में आते थे, सुनते थे, लेकिन मेंबर नहीं रहा, राय देते थे अपनी। देखो गांधी जी ने बोला इंडिया को ऐसे चलाओ, नेहरू और अंबेडकर दोनों ने बोला इंडिया को ऐसे चलाना है। नेहरू ऐसे दोनों की बात सुनता था, अंबेडकर वो, वो थोड़ा सा न्यूट्रल था, लेकिन नेहरू अंबेडकर के बिहाफ पे कुछ गांधी जी को फिर बोलता था, हाँ भाई ये हो करना है वो करना है। आप बोल सकते हो नेहरू इसके पीछे था, जो नेहरू, ये अंबेडकर इसके पीछे था, जो नेहरू गांधी जी को ये बोल रहा है, ठीक है, ये भी आप बोल सकते हो। लेकिन नेहरू ने गांधी जी को बोला है, इसलिए हम इन्हीं दो को सामने लाएँगे। देखो समझो इस बात को, कॉन्स्टिट्यूशन जब बन रहा था तो गांधी जी ने बोला इंडिया को ऐसे चलाना है, अंबेडकर और नेहरू ने बोला ऐसे चलाना है। ये ऐसे ऐसे क्या होता है? गांधी जी ने बोला देखो सर, आप, आप, आप ऐसे चलाइए इंडिया को, मतलब आप पहले विलेजेस को ज्यादा पावर दीजिए। देखो ना कितना वाइड एंड गैप है, इतना वाइड गैप है।
इतना, सॉरी इतना, मतलब विलेजेस को पावर दीजिए, विलेजेस को डेवलप कीजिए, विलेजेस को एम्पावर कीजिए, विलेजेस पावर हो जाएंगे, सिटीज पावर हो, सिटीज में पावर आएगा, स्टेट्स में पावर आएगा, स्टेट्स में पावर आएगा तो सेंटर में भी पावर आएगा, मतलब पूरी कंट्री में पावर आएगा, मतलब इंडिया पूरा ताकतवर होगा, इंडिया पूरा डेवलप होगा, इंडिया पूरा एनरिच होगा अगर आप ये अप्रोच फॉलो करते हो। गांधी जी का अप्रोच था bottom up up approach. Bottom पे आप ध्यान दे दो, डेवलपमेंट करो, पैसे लगाओ, उनको उनको डेवलप करो, और अप खुद ब खुद अप्रोच हो जाएगा, वो खुद ब खुद रिच हो जाएगा, डेवलप हो जाएगा, ठीक है। तो गांधी जी का आइडिया क्या था? विलेजेस को डेवलप करना। उसका आइडिया इनडायरेक्टली था पंचायती राज इंस्टीट्यूशंस को लाना, डेवलप करना, डेवलप करना। पंचायती राज तो पहले से थे बहुत सारे पहले। नेहरू और अंबेडकर ने ये अप्रोच बोला, ठीक है। उन्होंने बोला ना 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 गांधी जी, हम विलेजेस को नहीं पावर देंगे, हम ऊपर पावर देंगे, सिटीज को पावर देंगे, हम टॉप डाउन अप्रोच फॉलो करेंगे, हम डेवलप करेंगे टॉप को, हम पावर देंगे टॉप को, हम बनाएंगे टॉप को स्ट्रांग, और टॉप को स्ट्रांग बनाते समय इंडस्ट्री स्ट्रांग हो जाएंगी, लोगों को एम्प्लॉयमेंट मिलेगा, तो धीरे धीरे डाउन भी स्ट्रांग हो जाएगा, डाउन भी डेवलप हो जाएगा, विलेजेस भी डेवलप हो जाएंगे। मतलब कि टॉप डाउन अप्रोच क्या है? सिटीज को डेवलप करने से डाउन विलेजेस भी डेवलप हो जाएंगे। बॉटम अप अप्रोच क्या है? विलेजेस को डेवलप करने से अप सिटीज भी डेवलप हो जाएंगे, स्टेट्स डेवलप हो जाएंगे, कंट्री डेवलप हो जाएगा, पूरा कंट्री डेवलप हो जाएगा, ठीक है। इस यहां पे क्या था? सिटीज विटीज करो और फिर नीचे आएगा पावर। अब ये तो ठीक है। और इनका ये भी अप्रोच था कि सेंटर के पास ज्यादा पावर, फिर थोड़ा सा स्टेट्स को देना, और लोकल गवर्नमेंट के बारे में इनका कोई कोई राय नहीं थी, विलेज पे ये ध्यान नहीं देते थे। अब देखो, समझो इस बात को। जब गांधी जी ने बोला ये अप्रोच फॉलो करना है, नेहरू ने बोला, नेहरू सुनता था, ज्यादातर सुनता था, नेहरू ऐसा बंदा जो हर एक बात सुनता था। नेहरू ने बोला अच्छा गांधी जी बताइए कैसे करना है, क्या करना है। तो गांधी जी ने बोला देखो भाई, विलेजेस को आप डेवलप करो, क्योंकि आप विलेजेस को इग्नोर कैसे कर सकते हो। अरे विलेजेस में तब तब तब, आज नहीं, आज तो कम है रूरल का, लेकिन अभी भी पचास परसेंट से ज्यादा ही है, ठीक है ना, सिक्सटी परसेंट सेवेंटी परसेंट अभी भी रूरल ही है। तो याद रखना, तब तब नाइंटी परसेंट रूरल था, नाइंटी परसेंट रूरल था तब, तो आप इसको इग्नोर कैसे करोगे नाइंटी परसेंट रूरल को? आप रूरल को एम्पावर कीजिए, डेवलप कीजिए, अर्बन और बाकी चीजें डेवलप हो जाएंगी। कैसे करेंगे? गांधी जी ने बोला मैं बताता हूं, आप विलेजेस पे ऑर्गेनाइज कीजिए पंचायती राज इंस्टीट्यूशंस को, पंचायती राज इंस्टीट्यूशंस को आप पावर दीजिए, डेवलप कीजिए, उनको फाइनेंसेस दीजिए, उनके हाथ में ताकत दीजिए, वो उनको पॉलिसीज इंप्लीमेंट करने दीजिए, उनको पॉलिसीज बनाने दीजिए, वो खुद ही बनाए। अब पंचायती राज इंस्टीट्यूशंस जो है उससे क्या होगा गांधी जी? गांधी जी ने बोला लोकलाइज्ड डेवलपमेंट हो जाएगा। इंडिया है, पंचायत यहाँ पे है, यहाँ पे है, हर एक जगह पे डेवलपमेंट हो जाएगा, लोकल लेवल पे डेवलपमेंट हो जाएगा, लोकलाइज्ड, लोग खुद अपना डेवलपमेंट करेंगे, लोग खुद अपना डेवलपमेंट करेंगे, लोकलाइज्ड डेवलपमेंट हो जाएगा, ग्रास रूट लेवल पे डेमोक्रेसी मिलेगी, लोकलाइज्ड डेवलपमेंट हो जाएगा। ग्रास, यहाँ पे लिख लेना अगर आप लिखना चाहते हो, ग्रास रूट लेवल की डेमोक्रेसी मिलेगी, रियल, इसको बोलते हैं रियल भी, रियल डेमोक्रेसी मिलेगी। अब ये तो गांधी जी ने बोला, गांधी जी को बोला गया अच्छा सर ये लोकलाइज्ड डेवलपमेंट कैसे होगा? गांधी जी ने बोला पंचायती राज इंस्टीट्यूशंस को एल भी दे दो, ई भी दे दो, जे भी दे दो, मतलब लेजिस्लेचर का पावर भी दे दो, एग्जीक्यूटिव का भी, जुडिशरी का भी। पंचायत में भी लेजिस्लेचर, एग्जीक्यूटिव, जुडिशरी होना चाहिए। लेजिस्लेचर प्लान बनाएगा, प्लान, कानून, लॉ, प्लान, लॉ तो नहीं, चलो प्लान बनाएगा। एग्जीक्यूटिव उस प्लान को एग्जीक्यूट करेगा, जुडिशरी देखेगा, थोड़ा सा उनको जुडिशियल पावर्स भी मिलेंगे और जुडिशरी चेक एंड बैलेंसेस करेगा, जुडिशरी थोड़ा सा इंसाफ भी करेगा, ठीक है ना। तो यहां तक तो सही है, ये गांधी जी ने बोला। बोला कि भाई सेंटर पे ध्यान मत दे दो, विलेजेस पे ध्यान दे दो, सेंटर स्ट्रांग हो जाएगा भाई, स्टेट्स भी, इंडिया भी स्ट्रांग हो जाएगा। लेकिन इन बातों को धीरे धीरे नेहरू ने इग्नोर किया। इग्नोर क्यों किया? बड़े प्यार से इग्नोर किया। क्या कहते हुए? गांधी जी पता है आपको इंडिया में अभी लोग मैच्योर नहीं हैं, तो उनके हाथ में पावर देंगे अगर हम विलेजेस में, तो विलेजेस गुड डिसीजंस नहीं ले सकते। ऊपर से विलेजेस थोड़ा सा उन, उन, थोड़ा सा ट्रेडिशनल फीचर भी है, थोड़ा सा पुराने जमाने से चला आ रहा है, रिवाज भी है, तो एक्सप्लॉयटेशन भी हो सकता है। विलेजेस में एक्सप्लॉयटेशन हो सकता है on the base of religion, on the base of caste, colour, exploitation हो सकता है। तो हमें क्या करना है, हमें चलाना है अच्छी तरह से, डेवलपमेंट हमें करनी है। और विलेजेस में अच्छी तरह एक्सप्लॉयटेशन हो सकता है। हाँ भाई, सरपंच क्या करेगा? Sarpanch on the base of caste, creed, वो ये डिस्क्रिमिनेशन करेगा, on the base of religion discrimination करेगा, एक्सप्लॉयटेशन करेगा। क्यों? क्योंकि उनका दिमाग अभी मैच्योर नहीं हुआ है, वो गुड, गुड डिसीजन नहीं ले, नहीं ले सकते। इसलिए, इसलिए अभी नहीं, बाद में। याद रखना इस बात को, मैं आपको बोल रहा हूं। नेहरू ने बोला गांधी जी को, अभी नहीं बाद में, अभी नहीं बाद में। मतलब कि अभी पंचायती राज को हम कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस अलग से नहीं देंगे, क्योंकि स्टेट्स के ऊपर ये भी, ये भी बात है, स्टेट्स के ऊपर बर्डन है कि वो फाइनेंसेस उठाएंगे नहीं उठाएंगे, खर्चा बढ़ जाएगा इलेक्शन का, वो ये जब सारे स्टेट्स इसको इंप्लीमेंट करेंगे तो इतने पैसे भी अभी नहीं है। ये भी रीज़न था, आप इसको ऐड कर सकते हो। इतने फाइनेंसेस भी नहीं है कि पंचायती राज इंस्टीट्यूशंस का इलेक्शन और उनको फाइनेंसेस और उनके, उनको चलाया जाए, स्टेट्स के पास इतने सारे फाइनेंस, मतलब कि ये भी एक रीज़न था। तो फिलहाल हम एनफोर्स नहीं करेंगे स्टेट्स को, हम कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस नहीं देंगे, हम कॉन्स्टिट्यूशन में अलग से स्टेटस नहीं देंगे कि ये तो करना ही पड़ेगा भाई मेरे, करना ही पड़ेगा। हाँ हाँ, हम ऑप्शनल रख सकते हैं। ऑप्शनल कहां पे रख सकते हैं? फंडामेंटल राइट में तो नहीं रख सकते, directive principle of state policy में रख सकते हैं, आर्टिकल 40 में रख सकते हैं। हाँ भाई, स्टेट जब पॉलिसी बनाएगा तो इस आर्टिकल को दिमाग में रखेगा। हाँ हाँ ऑर्गेनाइज करेंगे पंचायत, कब करेंगे, कैसे करेंगे, कितना टेन्योर होगा, क्या टर्म होगा, कहां से पैसा आएगा, कौन कितने टायर का होगा, क्या करना है क्या नहीं करना है, ये चीजें उसमें नहीं थी। हाँ हाँ ये लिखा था कि आर्टिकल 40 चलो आगे हम करेंगे, नेहरू की बात अभी नहीं बाद में, अभी नहीं अभी हम इसमें रखेंगे, लेकिन बाद में हम कभी ना कभी करेंगे। क्यों? क्योंकि डीपीएसपी मतलब स्टेट के ऊपर ये प्रिंसिपल्स फॉलो करने हैं। आज नहीं करेंगे तो कल करेंगे, कल नहीं करेंगे तो परसों करेंगे, लेकिन कभी ना कभी तो करेंगे। डीपीएसपी का मतलब यही होता है। लेकिन हाँ वो बात अलग है, डीपीएसपी को दिमाग में रखते ही कानून बनाना चाहिए। अगर स्टेट ना बनाए, अगर गवर्नमेंट ना बनाए, तब ये एनफोर्सेबल बाय कोर्ट नहीं है, तब जस्टिसेबल नहीं है, आप नहीं जा सकते जुडिशरी पे। हाँ भाई स्टेट नहीं चला रहा है, सर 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 डीपीएसपी में लिखा है तो स्टेट नहीं कर रहा है, आप ये नहीं बोल सकते। डीपीएसपी की यही गलत बात थी ना, यही बात सुन के गांधी जी ने बोला छोड़ दो भाई, डीपीएसपी में रखा कोई वैल्यू ही नहीं मेरी बात को। गांधी जी उस वक्त कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली छोड़ के चले गए। अब इस बात को समझो, यहां तक तो आपको समझ में आ गया कि गांधी जी क्या चाह रहा था। अब जब गांधी जी चले गए इस दुनिया से तो नेहरू को सदमा लगा, बोला कि अरे भाई उनकी बात में तो दम था, बात में दम था, तो नेहरू ने बोला प्रोग्राम्स चलाते हैं, कमिटीज अलग-अलग बिठाई, ठीक है ना, हम पढ़ेंगे। देखो गांधी जी 2 अक्टूबर 1969 में बॉर्न हुए थे, आप सबको ये पता ही होगा। 30 जनवरी 1948 में उन वो चले गए थे इस दुनिया से। अब जो ये गांधी जी हैं जो इस डेट पे आए ना और चले गए, नेहरू को काफ़ी सदमा लगा। नेहरू ने बोला नहीं भाई गांधी जी की बात सही थी, पंचायती राज इंस्टीट्यूशंस को लाना था, उसको अलग से कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस देना था। आर्टिकल 40 में तो कुछ लिखा ही नहीं है। ऑर्गेनाइज करो विलेज पंचायत, कैसे करो, कितना करो, पैसा कितना लेगा, कितना होगा, टैक्सेस लेंगे कि नहीं लेंगे, बहुत सारी बातें वो तो है ही नहीं। हमें अलग से एक सॉलिड लॉ लाना, सॉलिड अमेंडमेंट लानी चाहिए। अब नहीं, अभी अभी नेहरू ने फिलहाल ये नहीं सोचा, मैं ये बोल रहा हूं कि मतलब नेहरू बोल रहा है कि हमने गलत किया, गांधी जी की बात ना सुनी, ये तो बाद में होता है। नेहरू ने क्या किया, नेहरू ने दो प्रोग्राम चलाए for local self government. Local self government के लिए दो प्रोग्राम चलाए, कम्युनिटी डेवलपमेंट प्रोग्राम और नेशनल एक्सटेंशन सर्विस। अब ये दो प्रोग्राम से पहले मैं आपको एक बात बोलूं, यही 2 अक्टूबर गांधी जी का बर्थडे पे नेहरू ने पहला पंचायत बनाया, 2 अक्टूबर को ही, ठीक, ठीक है ना। अच्छा <clears throat> ठीक है सर, नेहरू ने कुछ काम करना स्टार्ट किया गांधी जी के चले जाने के बाद। दो प्रोग्राम्स कौन कौन से हैं सर? कम्युनिटी डेवलपमेंट प्रोग्राम 1952 में आया, नेशनल एक्सटेंशन सर्विस एनईएस 1953 में आया, सीडीपी 1952 में आया। लेकिन दोनों के दोनों फेल हुए, फेल हुए, फेल हुए। अब फेल क्या हुए? पहले कम्युनिटी डेवलपमेंट प्रोग्राम 1952 में आया और नेहरू ने बोला जाओ भाई एक काम करो, ऑफिसर्स को भेजो, वो कम्युनिटीज में जाके, कम्युनिटीज में जाके अंडरस्टैंड करेंगे प्रॉब्लम क्या है और सॉल्व करेंगे प्रॉब्लम को और डेवलपमेंट लाएंगे, कम्युनिटीज में डेवलपमेंट लाएंगे, ठीक है।
लेकिन क्या हुआ, सॉल्व नहीं हुआ प्रॉब्लम, ना ही अंडरस्टैंड हुई, क्योंकि जब ऑफिसर आ गए तो ये प्रॉब्लमें हो गई उनको। दोनों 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 प्रोग्राम्स में यही प्रॉब्लमें हुई। ये प्रॉब्लम मैं नीचे बता दूंगा क्या प्रॉब्लम है दोनों प्रोग्राम्स में हुई। वैसे जब पहला प्रोग्राम फेल हुआ तो पहले प्रोग्राम को देखने के लिए दूसरा प्रोग्राम लाया गया। हाँ भाई, अभी नया प्रोग्राम लाएंगे, नेशनल एक्सटेंशन सर्विस, जो इसी की इसी के जैसे काम करेगा और जो इसने काम नहीं किया वो करेगा, लेकिन ये भी नहीं कर सका, ये भी फेल हुआ। कम्युनिटी डेवलपमेंट प्रोग्राम का काम देखने के लिए नेशनल एक्सटेंशन सर्विस लाया गया और जो ये काम नहीं कर सका, जो इसमें प्रॉब्लमें हैं वो सॉल्व करने के लिए नेशनल एक्सटेंशन सर्विस को लाया गया। मतलब कि दोनों का दोनों का मकसद एक ही था, लोकल सेल्फ गवर्नमेंट को ध्यान देना, कम्युनिटी को ध्यान देना, कम्युनिटी को डेवलपमेंट करना, कम्युनिटी की प्रॉब्लम को अंडरस्टैंड करना, सॉल्व करना, लोकल सेल्फ गवर्नमेंट लाना थोड़ा सा, या लोकल सेल्फ गवर्नमेंट में प्रॉब्लम को अंडरस्टैंड करना और सॉल्व करना कि किस तरह से क्या होगा। अब नेहरू ने यह प्रोग्राम लाया, फेल हुआ क्योंकि ये अंडरस्टैंड और सॉल्व प्रॉब्लम नहीं कर सका कम्युनिटी की। नेशनल एक्सटेंशन सर्विस लाया गया इसको देखने के लिए और इसकी प्रॉब्लम्स को दूर करने के लिए, वो खुद फेल हो गया, क्या प्रॉब्लम दूर करेगा वो 1953 में। अब दोनों फेल क्यों क्यों हुए सर? रीजन क्या था? रीजन ये था, रीजन मैं आपको बता दूंगा। फिजिकल और साइकोलॉजिकल गैप था, फिजिकल गैप था। अरे भाई, सेंटर से प्राइम मिनिस्टर कैसे चलाएगा लोकल गवर्नमेंट को, विलेज को, कम्युनिटी को? अरे कम्युनिटी को चलाएगा प्रधान, न कि प्रधानमंत्री। सरपंच चला सकता है, समझ सकता है, न कि प्रधानमंत्री समझ सकता है। मतलब की बात यह है, फिजिकल गैप था। अरे दिल्ली में बैठ के आप अलग अलग छोटे छोटे स्टेट को छोड़ो, डिस्ट्रिक्ट को छोड़ो, विलेजेस को कैसे चलाओगे? How is it possible? Physical gap, काफी बड़ा फिजिकल गैप था, ठीक है। साइकोलॉजिकल गैप भी था। कैसे? दिल्ली से बड़े बड़े ऑफिसर आ गए और विलेजेस में गए, विलेजेस में अलग कल्चर, अलग लैंग्वेज, वो ऑफिसर इनके कल्चर में फिट ही नहीं हुए, इनकी लैंग्वेज में फिट ही नहीं हुए, इनकी भाषा समझ ही नहीं आई, उनकी प्रॉब्लम्स कैसे समझेंगे? अरे प्रॉब्लम्स समझने के लिए टाइम चाहिए, उनके साथ रहना चाहिए। अब इंटरेक्शन ही नहीं हुआ लोगों के साथ, विलेज के साथ। ऊपर से बड़े बड़े ऑफिसर, और उन्होंने बोला अरे भाई गांव वाले विलेजर, हम कैसे इनके साथ बात करें? तो इसको बोलते हैं साइकोलॉजिकल गैप। साइकोलॉजिकल गैप भी था। हाँ भाई, हम ऑफिसर है क्या एक एक के घर में जाके बात करें? हम तो दिल्ली से आए हुए ऑफिसर हैं, हम तो सेंटर से आए हुए ऑफिसर हैं। एक स्टेट के, एक डिस्ट्रिक्ट के, एक डिस्ट्रिक्ट के अंदर तहसील के बाकी चीजें मिला के फिर लास्ट में विलेज में पहुंच के हमको बात करनी पड़ेगी। उधर तक जाना फिजिकल गैप है, और वहां नहीं लोगों को समझना, लोगों से इंटरेक्शन ना करना, दूर रहना, काम अच्छी तरह ना करना, साइकोलॉजिकल गैप।
और सबसे बड़ी प्रॉब्लम जो मैंने आपको बोला, सेंट्रलाइज्ड प्लान था ये। दिल्ली से प्लान बना रहे थे पता नहीं किस किस, नॉर्थ में, वेस्ट में, ईस्ट में, साउथ इंडिया के बारे में सेंट्रलाइज्ड प्लान था। और इंटरेक्शन नहीं कर पाए जो ऑफिसर्स थे, क्योंकि वो भाषा कल्चर उनका समझने में टाइम लगा, तब तक तो उनको वापस आना था रिपोर्ट देने के लिए। तो ये प्रॉब्लमें थी जो कि हुई ये प्रोग्राम्स में। अब है मजा। अब क्यों मजा है? क्योंकि ये सारी कनेक्टेड है। एक ही इन, एक पढ़ोगे ना डेप्थ से, फिर दूसरा भी डेप्थ से पढ़ोगे, ये लगेगा आपको भाई कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं है। एक दो थोड़ा सा डीप पढ़ोगे, डीप का मतलब है अच्छी तरह, फिर बाकी जल्दी जल्दी, मतलब कि अब हम कल पढ़ेंगे ये कमिटीज, याद रखना इस बात को। ये national extension service, CDP, NES दोनों फेल हुए इसके लिए, इसको देखने के लिए, इनकी वर्किंग को एग्जामिन करने के लिए क्या हुआ, बलवंत राय मेहता कमेटी 1957 को बनाया गया। और इसी बलवंत राय मेहता कमेटी ने बोला भाई डेमोक्रेटिक डिसेंट्रलाइजेशन कीजिए। मतलब क्या बोल रहे हो सर बलवंत राय, बलवंत राय क्या बोल रहे हो, डेमोक्रेटिक डिसेंट्रलाइजेशन का मतलब क्या? बलवंत राय ने बोला जो गांधी जी ने बोला था, पंचायती राज सिस्टम लाइए। मतलब कि डेमोक्रेटिक डिसेंट्रलाइजेशन का मतलब ही होता है एस्टैब्लिशमेंट ऑफ पंचायती राज, ठीक है ना। तो समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा? बलवंत राय तो कल पढ़ना है, ये वर्ड यहां पे ऐड ही नहीं करना था, लेकिन थोड़ा सा बताना था मुझे आपको। डिसेंट्रलाइजेशन तो ठीक है, ओवर डिसेंट्रलाइजेशन मैंने आपको पिछले स्लाइड में बोला था, पिछली स्लाइड में। डेमोक्रेटिक डिसेंट्रलाइजेशन ज्यादा अच्छा लफ्ज है, डेमोक्रेटिक डिसेंट्रलाइजेशन ज्यादा अच्छा लफ्ज है। अब ये चीजें हम बलवंत राय मेहता कमेटी में पढ़ेंगे, लेकिन एक बात याद रखना, गांधी जी की याद में नेहरू ने इस कमेटी की रिकमेंडेशन के बाद देखा कि पहला राजस्थान स्टेट था, उसके अंदर नागौर डिस्ट्रिक्ट है जो कि जिसने पंचायती राज सिस्टम को इंट्रोड्यूस किया। राजस्थान पहला स्टेट है जिसने एस्टैब्लिश किया पंचायती राज को। कौन से डिस्ट्रिक्ट में? नागौर डिस्ट्रिक्ट में। कब किया? 2 अक्टूबर 1959 में। 2 अक्टूबर में खास क्या है? गांधी जी का बर्थडे है, याद रखा। ये कमिटीज हम कल पढ़ेंगे और इनके आपस में कंपैरिजन कल पढ़ेंगे। कौन कौन सी कमेटी आई 1957 में? B R Mehta committee, seven, 1977, A M committee मतलब Ashok Mehta committee, G V K Rao committee, L M Singhvi committee, Thangon committee, Gadgil committee, और फिर लास्ट में, लास्ट में कुछ हुआ, कुछ हुआ, बहुत इंटरेस्टिंग बात है, जो हुआ, जो हुआ बहुत इंटरेस्टिंग है, इंटरेस्टिंग है, कुछ हुआ। और लास्ट में 1992 में 73rd Amendment से पंचायती राज आया, म्युनिसिपैलिटी नहीं, वो सेवेंटी फोर्थ से आया, 73rd Amendment से पंचायती राज आया। और अलग से जब कॉन्स्टिट्यूशन में एक पार्ट मिला, आर्टिकल्स मिले, शेड्यूल मिला, तब जाके कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस अच्छी तरह मिला, न कि एक आर्टिकल 40। कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस अच्छी तरह मिला और आर्टिकल 40 को प्रैक्टिकल शेप मिली। वो तो प्रैक्टिस में आया ही नहीं था, वो तो बोल रहे थे हाँ हाँ करेंगे पॉलिसी, प्रैक्टिकल शेप मिली। Term, reservation, election, tier, finances कहां आएंगे, किस तरह काम होगा, कितने टायर होगा, वो सारी चीजें एक्स्ट्रा हम डिस्कस करेंगे 73rd Amendment से। एक बात इंटरेस्टिंग है, इन कमिटीज को समझाना ये खत्म हो गया, टॉपिक खत्म हो गया, क्योंकि इन कमिटीज की रिकमेंडेशन, राय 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 जो हुई वही ये है। याद रखना, जो इसने बोला, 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 वही तो लास्ट में अमेंडमेंट में डाला गया, क्योंकि ये कमिटीज अपनी अपनी राय दे रहे हैं, रिकमेंडेशन दे रहे हैं, ऐसा कीजिए, वैसा कीजिए, ये कीजिए, वो कीजिए, उधर कीजिए, इधर कीजिए, इतना कीजिए, उतना कीजिए। तो समझ आया ना, लास्ट में फिर किसका माना गया किसका नहीं माना गया वो हम बताएंगे, देखेंगे, टेंशन मत लीजिए आप। तो ये था पंचायती राज का पहला टॉपिक। ठीक है, ओके, कोई क्वेश्चन हो तो नीचे कीजिए। Okay, bye.